इस वीडियो में हम रमन स्पेक्ट्रस्कोपी डिस्कस करेंगे बेसिकली ये वीडियो CSI and net gate के point of use इंपॉर्टन है और ये इस वीडियो का फॉस्ट पार्ट है तो पहली बात है कि रमन स्पेक्ट्रस्कोपी में हम क्या लेते हैं? यहाँ पर लेजर लेते हैं और हमनों scattering की बात करते हैं और एक और बात है कि Raman effect जो है बीक effect है यह सब कुछ पॉइंट से जो आ सकते है Raman shift जो है वो substance का characteristic है और देखें लेचर हैं आप ही उस करते हैं और scattering की बात करते हैं अब scattering पे देखें बात हुआ तो 2 होता है इलास्टिक के scattering में क्या होता है न कोई energy का exchange नहीं होता है मतलब वैसे हाँ पी क्या होता है Stokes line, Anti-Stokes line जब बनता है तो क्या होता है कि सोची हमारा particle है ठीक है उसमें एक wavelength of light यहाँ पढ़ा अब वो डिपेंट करेंगा कि पहले यह एच निउ था अब यह H new dash हो गया समझ लीजिए पढ़ने के बाद जो यहाँ से emit हुआ समझ रहा है न यह पहले गिरा इस particle पर फिर यह पढ़ने के बाद क्या हुआ दो चीज़ हो सकता है इसका frequency घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है उस basis पे stokes line और anti-stokes line होता है आप देख सकते हैं अगर बाद में जो सोची radiation आया उस particle को strike किया और scattering के बाद अगर उसका frequency lower हो जाता है ठीक है तो उसको stokes line बनता है और अगर उसका frequency बढ़ जाता है तो उसे हम anti-stokes line कहते हैं और यह दोनों inelastic scattering होते है stokes और anti-stokes जिसमें energy exchange हुआ obviously energy exchange हुआ है न यह अगर सोची यह जो particle यह इसको energy दे देता है मतलब यह जो wavelength यह आराय लाइट इसको energy दे देता है उसका wavelength बढ़ जाता है और पार्टिकल का घट जाता है और अगर यह ले लेता है उससे तो wavelength इसका घट जाता है समझ रहना जैसे कि सोचीए कि यह energy आया कुछ ठीक है यह इस particle पर strike किया अब अगर इस particle ने इसको energy दे दिया तो इसका energy तो बढ़ जागा न वेव का न उस तरह से ही होता है वो particle पर डिपेंड करता है फैर वो अलग बात है वो inelastic scattering के बात है अभी हमें पहले देखना elastic और elastic में कोई energy exchange नहीं होता तो जिसमें energy exchange यह तो से Rayleigh scattering केरते हैं बहुत important है आपने चाहिदी class 11-12 पर physics पर पढ़ा होगा फिर stokes line, anti-stokes line अगर सोचीए particle strike किया उसके बाद wavelength बढ़ गया wavelength नहीं सॉरी अगर frequency बढ़ गया ठीक है तो वो होगा anti-stokes line और अगर frequency उसका घट गया Rayleigh से तो उसे हम कहेंगे Stokes line अब आपको जो main चीज धियान में रखना है इस पर सवाल आसकता है intensity पर तो सबसे ज़्यादा देखिए intensity Rayleigh का होता है फिस stokes का होता आप पूल सकते क्यों होती है इसलिए होती है सबसे कम कि anti-stokes में जो यह दिखिए transmission हो रहा है transition हो सबसे उपर से हो रहा है मतलब new is equals to one ठीक है यहाँ से हो रहा है तो आपको पता है ground state सबसे ज़्यादा populated होते जसे ज़्यादा ज़्यादा population कम जाता है तो यहाँ पर वैसे भी कम particles होंगे इसलिए intensity किसपे डिपेंड करता है आपने पढ़ा होगा intensity अब स्पेक्ट्रस्कोपी आपको थोड़ा भी आइडिया रोटेशनल वगेर खा तो आपने पढ़ा होगा intensity number of particles पर डिपेंड करता है तो यह तो पहले से उपर से स्टार्ट हो रहा है musicals 2 1 से down से कहा हो रहा है तो अब इसलिए इसका intensity कम होगा Rayleigh का सबसे ज़्यादा होता है यह पर कोई लॉस नहीं हो रहा है फिस्टोक्स प्राइडिस्टोक्स और अब देखिए डियाग्राम देख रहते है अब सुचिए यहां से गया पार्टिकल और यहां पर आया तो आप समझ सकते है कि यहां जो फ्रिक्वेंसी कम गया यह तो फ्रिक्वेंसी है फ्रिक्वेंसी इसका कम है यह इतरा लिया था उसका frequency काम रहता है तो वो stokes लाइगे, जब frequency काम रहता है ना, देखिए हमने लिखा है यहाँ पर, lower frequency side of Rayleigh scattering, lower frequency होता है, तो stokes लाइग, और higher frequency anti-stokes line, आपको तो यही धियान में रखना है, बहुत ज़रा deep जाने कि ज़रा उतना unit gate के point of view सिना, कि high low, और फिर आपको numerical करना है, यह main बात है, यह ज़से सोचीगे Rayleigh है, stokes इसका low side, anti-stokes high side, और intensity पे Rayleigh सबसे ज़्यादा, फिर stokes, फिर anti-stokes, इतना करेंगे तो बस theory खतम, ठीक है, रमन effect is a BK effect, is a characteristic of a substance, आप क्या है देखिए, अगर आपको बस यह करना है ना, अगर आपको wavelength के terms में, अगर आपको दिया इसको सबसे पहले पर cm में convert करिए, अगर आपको मीटर में दिया है, तो उसको 1 upon, सोचे अगर मीटर में दिया, तो सेंटीमेटर में convert, फिर इसको पर cm में करिए, ओके, यह numerical इसका tricky है, हार चीज आपको पर cm में लेना है, आप इसको cm में निकाले कोश्च करिए, तो बहुत इसको पर cm में करिए, फिर अगर आपको exciting line दिया है, तो उससे अगर आप सोचे, रमान shift को minus करेंगे, तो stokes नहीं आएगा, और plus करेंगे तो antistokes line आएगा, लेकिन जो भी है, उसको आप पर cm में convert करिए, तब आपका numerical कभी गलत नहीं होगा, ओके, हम इसके numerical discuss कर देंगे, ओ प्लस करेंगे तो antistokes line आएगा, और आपको यह धियान में, रमान shift बराबर होता है, यह जो बीच वाले gap है तो रमान shift करते हैं, दोनों बराबर है, minus पे stokes नहीं बराबरी पे antistokes line, यह रमान shift क्यों हो, क्योंकि characteristics of a substance है, बस आप यह धियान में रखिए, कि पर cm में इसको लेना, यह बहुत important, एक numerical discussion यह आप समझ जाएंगे, thank you